अन्ना के कौन से डायलॉग्स लोगों के दिल और दिमाग पर आज भी राज करते हैं? किसने दिया सुनील को अन्ना का टैग? Balwaan 2 में क्या दिखने वाले हैं अनुपम खेर और Sunil Shetty? Bollywood के दमदार actor Sunil Shetty film industry में अन्ना के नाम से मशहूर Sunil Shetty की हिंदी सिनेमा में एक अलग ही पहचान है। उन्होंने साल 1992 में फिल्म बलवान से Bollywood में डेब्यू किया था। Sunil Shetty ने अपनी पहली फिल्म से ही कई कलाकारों को पीछे छोड़ दिया था। उन्होंने बलवान के बाद कई शानदार फिल्में की। कई सहयोगी कलाकार के साथ भी उन्होंने अपनी एक्टिंग से दर्शकों को हैरान किया। केवल एक्टिंग ही नहीं, फिल्मों Sunil Shetty के डायलॉग्स भी काफ़ी मशहूर हुए। उन्होंने कई फिल्में अपने दमदार डायलॉग से सिनेमा प्रेमियों के दिलों को जीता। आपको उनके ऐसे ही कुछ दमदार डायलॉग से रूबरू करवाते हैं। ये धरती मेरी माँ है और मैं तुम्हें भूल जाऊं ये हो नहीं सकता, और तुम मुझे भूल जाओ ये मैं होने नहीं दूंगा। जैसे डायलॉग सुनकर एक मजबूत कद काठी, भारी भरकम आवाज़ और भोली भाली सूरत जो नज़रों के सामने तैर जाती है ना, तो वो Sunil Shetty की है। वही Sunil Shetty जो वक्त हमारा है फिल्म में अपनी हीरोइन की कार ठीक करने के लिए हाथ से ही गाड़ी उठा देता है। वही Sunil Shetty जो धड़कन फिल्म में अपना प्यार पाने के लिए सारी हदें तोड़ता हुआ फिल्म फेयर का बेस्ट विलन का अवार्ड ले उड़ता है। आपको बता दें, कर्नाटक के मुल्की में 11 अगस्त 1961 को जन्मे सुनील को महज एक्टर कहना गलत होगा, क्योंकि वो सफल एक्टर होने के साथ ही एक सफल बिजनेसमैन भी है। उनके बिजनेसमैन में होटल से लेकर बुटीक और हर फिल्म प्रोडक्शन तक शामिल है। उनको Bollywood में सब अन्ना बुलाते हैं। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है अन्ना ही क्यों और कैसे पड़ा ये नाम? अन्ना का मतलब बड़ा भाई होता है और साउथ इंडिया में ये काफ़ी प्रचलित शब्द है। सुनील भी साउथ के ही हैं, लेकिन उन्हें शुरुआत से ही अन्ना नहीं बुलाया जाता था। उनका ये नाम संजय गुप्ता की फिल्म कांटे की शूटिंग के सेट पर पड़ा। उस फिल्म में सुनील के साथ संजय मांजरेकर, संजय दत्त, लकी अली और अमिताभ बच्चन भी थे। संजय अपने खुश मिजाजी के लिए मशहूर हैं, तो उनका रवैया सेट पर भी कुछ वैसा ही था। लेकिन सुनील उनसे उम्र में छोटे होने के बावजूद काफ़ी संजीदा थे और संजय को उनकी हरकतों के लिए डांटते समझाते रहते थे। इन सबसे परेशान होकर संजय ने उन्हें अन्ना बुलाना शुरू कर दिया। संजय की देखा देखी बच्चन साहब भी उन्हें उसी नाम से बुलाने लगे। बच्चन साहब को सुनील को अन्ना बुलाने के बाद सेट पर मौजूद सभी लोग उन्हें अन्ना ही बुलाने लगे। पहले तो सुनील को थोड़ा अटपटा लगता था, लेकिन वक्त के साथ वो भी उनसे यूज्ड टू हो गए। अब तो सारी इंडस्ट्री और उनके फैंस भी उन्हें अन्ना ही बुलाते हैं।
तो कैसा लगा अन्ना के नाम के पीछे का ये राज? अब आपको एक और राज की बात बताते हैं। तो वो ये है कि सुनील ने जिस फिल्म से इस इंडस्ट्री में डेब्यू किया, जी हाँ, वो कोई और नहीं बल्कि बलवान है। अब फिर से इस फिल्म का रीमेक बनने जा रहा है, जिसमें फिर से अन्ना की एक झलक देखने को मिल सकती है। एक झलक का मतलब है कि इसमें Sunil Shetty का लीड रोल नहीं बल्कि गेस्ट अपीयरेंस होगा, जो Balwaan 2 फिल्म में शुरुआत में ही आपको नजर आएंगे। उसके बाद इसके रीमेक पर काम किया जाएगा। आपको बता दें कि Balwaan 2 में अनुपम खेर अपनी आवाज़ दे रहे हैं। Balwaan 2 को हिंदी और तमिल में बनाया जाएगा। हिंदी वाले पार्ट के लिए इसमें अनुपम खेर अपनी आवाज़ देंगे। तो आप अन्ना और अनुपम खेर को साथ देखने के लिए कितने उत्सुक हैं, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए।